अगर आप भी सब्जियों के महँगे दामों से हो गए हैं परेशान और समझ ही नहीं आ रहा है कि रोज़ रोज़ खाने में नया क्या बनाया जाए तो बनाइए बिना प्याज, बिना टमाटर, बिना लहसुन क्रीम की बनी हुई एक ऐसी स्वादिष्ट रेसिपी जिसे बनाना जितना आसान है, खाने में उतनी ही टेस्टी है। तो फ्रेंड्स, देखिए आज की रेसिपी को बनाने के लिए मैंने यहाँ बनाया है एक बहुत ही ख़ास तरीके का मसाला। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे लिए हैं दो चम्मच सूखी धनिया के दाने, एक चम्मच पीली सरसों, आप काली भी ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आधी चम्मच जीरा, आधी चम्मच सौंफ, आधी चम्मच काली मिर्च के दाने, चार लौंग ली है, दो हरी इलायची और एक बड़ी काली इलायची, इनसे बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। और साथ में जाएगा तीखेपन के लिए तीन हरी मिर्च और रफली कटे हुए दो अदरक के पीसेस। अब इन सभी चीज़ों को पानी डाल के एकदम बारीक पीस लेंगे। मसाला हमको एकदम बारीक पीसना है, इस बात का ध्यान रखिएगा। और ये देखिए जो मसाला इसको मैंने ग्राइंड कर लिया है, एकदम बारीक पीसना है ताकि जो मसाला है एकदम चिकना हो जाए। तो मसाला तो बनके तैयार हो गया है। अब मसाले टेस्ट को और बढ़ाएँगे तो इसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है दो चम्मच भर के सूखा नारियल कद्दूकस किया हुआ, ताकि इसको पीसना आसान हो जाए। डाल देंगे और हल्का चर्न कर देंगे। तो ये देखिए जो मसाला है बनके तैयार हो गया है, पहले से काफ़ी सिल्की है, क्रीमी है और बहुत बहुत टेस्टी बना हुआ है। तो यहाँ जो मसाला है बनके तैयार हो गया है। अब एक काम करेंगे, सारा जो मसाला है निकाल लेंगे, सिर्फ एक चम्मच जो मसाला है जार में छोड़ देना है। इसमें ऐड कर देंगे हम एक मीडियम साइज़ का कच्चा आलू। तो एक आलू को छील के धो लिया है, इसको ऐड कर देंगे हम जार के अंदर। अब इसको हम क्या करेंगे, बिना पानी डाले ऐसे ही ग्राइंड कर लेंगे ताकि जो पेस्ट है बनके तैयार हो जाए। और ये देखिए जो आलू का पेस्ट है मसालों के साथ में बनके तैयार हो गया है एकदम परफेक्ट। अब इसको निकाल लेंगे हम बाउल के अंदर। अब इसके साथ में ऐड कर देंगे हम एक कप बेसन और साथ में ऐड कर देंगे एक चौथाई हल्दी पाउडर, एक चौथाई नमक, एक चुटकी हींग डाल देंगे। अब सभी चीज़ों को हम क्या करेंगे, जो आलू का पेस्ट हमने बनाया ना उसके अंदर मिला देंगे। फिर ज़रूरत पड़ेगी उसके हिसाब से पानी ऐड कर देंगे। और काफ़ी अच्छे से मिला दिया मैंने, ये देखिए। लेकिन जो बैटर है बहुत टाइट है, इसको बनाएंगे हल्का सा पतला। तो इसके लिए मैंने ऐड कर दिया इसमें आधा कप पानी, जार में डाल के निकाल लिया है। अब बैटर को हम क्या करेंगे, पहले अच्छे से मिला के फेंट लेंगे। इससे क्या होगा, जो बैटर है काफ़ी लाइट फ्लफी हो जाएगा। तो आपको अलग से सोडा, इनो, बेकिंग पाउडर कुछ भी नहीं ऐड करना पड़ेगा। तो ये देखिए मैंने सभी चीज़ों को बेसन के साथ में काफ़ी अच्छे से फेंट लिया है ताकि जो बैटर है लाइट फ्लफी सा हो जाए। तो यहाँ जो बैटर है बनके तैयार हो गया एकदम परफेक्ट। अब इसको कवर कर देंगे, रख देंगे पाँच मिनट के लिए साइड में। तब तक हम ग्रेवी की तैयारी कर लेते हैं। तो कढ़ाई में डाल देंगे दो चम्मच तेल। जब तेल गर्म हो जाएगा इसमें ऐड कर देंगे हम आधी चम्मच जीरा, थोड़ी सी हींग डाल देंगे, अच्छे से फ्राई कर लेंगे। फ्रेंड्स आज की रेसिपी बहुत ही सिंपल होने वाली है, लेकिन खाने में बहुत टेस्टी बनेगी। जीरा हींग अच्छे से फ्राई हो गया है। अब इसमें ऐड कर देंगे ये खास तरीके का बना हुआ मसाला।
डाल के अच्छे से भून लेते हैं लगभग दो मिनट के लिए। इसमें हमने प्याज नहीं ऐड किया, लहसुन नहीं ऐड किया है तो कच्चापन नहीं है, सिर्फ़ मसालों को भूनना है। जब मसाले हमारे अच्छे से भुन जाएँगे, सिर्फ़ दो मिनट लगता है इसको भूनने के लिए। ये देखिए, ये जो मसाला है कितने अच्छे से भुन गया है, सिर्फ़ दो मिनट लगा भूनने में। मसाला भुन गया, तेल सेपरेट हो गया है। अब इसमें ऐड करेंगे सूखे मसाले, एक चौथाई हल्दी पाउडर, आधी चम्मच काश्मीरी मिर्च का पाउडर ग्रेवी में कलर लाने के लिए, और साथ में ऐड कर देंगे छोटी आधी चम्मच धनिया पाउडर, नमक स्वाद अनुसार। तो आज की रेसिपी में सूखे मसाले हम बहुत ही कम यूज़ करेंगे, क्योंकि हमने पहले से ही खड़े मसाले ऐड किए हुए हैं तो एक्स्ट्रा मसाला मत ऐड करिएगा, इतने मसाले इनफ है। अच्छे से भून लेते हैं। और ये देखिए मसाले कितनी अच्छी रंगत आई है। तो यहाँ पे एकदम परफेक्ट जो मसाला है बिना प्याज लहसुन का बनके तैयार हो गया है। अब कमी है बस खटास की। तो यहाँ मैंने लिया है घर की जमी हुई एक करछी दही, जो कि बहुत खट्टी नहीं है और बहुत सादी नहीं है। बहुत खट्टी दही का यूज़ मत करिएगा, उससे जो ग्रेवी होती है ना उसका टेस्ट अच्छा नहीं आता है। अच्छे से मिला देंगे ताकि जो दही है मसालों के अंदर अच्छे से मिक्स हो जाए, फटे ना। और ये देखिए लो फ्लेम पे मसालों को मैंने दही के साथ में काफ़ी अच्छे से मिला दिया है। तो यहाँ जो मसाला है बहुत अच्छे से बनके तैयार हो गया है। अब एक काम करेंगे, गैस की फ्लेम को बिल्कुल धीमा ही रखेंगे, कवर कर देंगे और लो फ्लेम पे छोड़ देंगे दो मिनट के लिए। और ये देखिए मैं आपको बैटर दिखा रही हूँ। पाँच मिनट तो हो गए इसको रखे हुए। पाँच मिनट के बाद देखिए जो बैटर है अच्छे से फूल गया है। फिर से मिलाने के बाद इसको क्या करेंगे हम, तेल लगी थाली में फैला देंगे स्टीम होने के लिए। और ये देखिए मैंने काफ़ी अच्छे से फैला दिया इसको, एक समान कर दिया है। अब दो तीन बार टैप कर देंगे इस तरह से, जो हवा हो निकल जाएगी इसके अंदर की। अब चलते गैस की तरह मसाला देख लेते हैं। तो देखिए दो मिनट हो चुके हैं, मसाले ने कैसे तेल छोड़ दिया है, अच्छे से मिला देंगे। तो यहाँ जो मसाला है बिल्कुल परफेक्ट तरीके से बनके तैयार हो गया है। साथ में ऐड कर देंगे एक चम्मच कसूरी मेथी, फिर से मिला देते हैं। मसालों को अच्छे से मिलाने के बाद इसमें ऐड कर देंगे हम ग्रेवी के लिए एक गिलास पानी। अभी इतना पानी इनफ है, अच्छे से मिला देंगे। और ये देखिए जो ग्रेवी है बनके तैयार हो गई है। अब इसको पकाना है, लेकिन आज हम खाली ग्रेवी नहीं पकाएँगे, आज हम बेस को भी साथ ही साथ पकाएँगे। तो मैंने यहाँ पे लिया स्टील का डब्बा, इसमें डाल देंगे थोड़ा सा पानी ताकि हल्का सा भारी सा हो जाए, बीच में फिट कर देंगे। अब जो हमने बेस बनाया ना उसको रख देंगे इस तरह से हम डब्बे के ऊपर। इस प्रोसेस में क्या होता है, जो ग्रेवी है वो पकती है, उसी की भाप से, हीट से जो बेस है वो भी पक के तैयार हो जाएगा। तो बहुत टाइम नहीं लगने वाला है। तो कवर कर देंगे, छोड़ देंगे चार से पाँच मिनट के लिए। तो हार्डली चार पाँच मिनट तो हो गए हैं, चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए बेस कितने अच्छे से पक गया है, कलर चेंज हो गया है, साइड को भी छोड़ रहा है। और ये देखिए बैटर हाथों पे चिपक नहीं रहा है, अंदर से भी पका हुआ है, कच्चापन नहीं है। तो मतलब बेस पक के तैयार हो गया है। इसको रख देंगे हम साइड में ठंडा होने के लिए। और ये देखिए, और यहाँ पे देखिए हाथों हाथ जो ग्रेवी है कितने अच्छे से पक गई है, तेल एकदम अच्छे से सेपरेट हो गया है। और जितना बॉल के अंदर पानी है वो भी निकाल के डाल देंगे इसके अंदर।
आपको ग्रेवी कम लगे, अब एक्स्ट्रा पानी भी ऐड कर सकते हैं इस टाइम पे। अच्छे से मिला देंगे तो ये देखिए क्या मस्त जो ग्रेवी है बनके तैयार हो गई है। अब एक काम करेंगे, ग्रेवी को ढक के रख देंगे कुछ देर के लिए साइड में, तब तक हम बेस को देख लेते हैं। तो यहाँ पे पाँच मिनट हो चुके हैं, जो बेस है हल्का ठंडा हो गया है। अब इसको हम कट कर लेंगे। बहुत ठंडा नहीं किया मैंने, आप चाहे एकदम ठंडा करके फिर कट कर लीजिएगा। ये देखिए कितना नरम मुलायम कट रहे हैं, कोई सोडा नहीं है, कोई इनो नहीं है, कोई बेकिंग पाउडर नहीं है, फिर भी बहुत परफेक्ट जो पीस है कट रहे हैं। ये देखिए मैंने कट किया है इसको बर्फ़ी स्टाइल में, आप सिंपल भी कट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, जैसे भी आपकी मर्जी हो। कट करने के बाद निकाल के दिखाएंगे कितने नरम मुलायम बने हैं। ये देखिए, तो यहाँ मैंने क्या किया था, इसको गरम गरम में कट कर लिया था, तो हल्का चिपक रहा है नीचे से। आप ठंडा कर लीजिएगा फिर कट करेंगे ना, पीसेस एकदम परफेक्ट निकलेंगे। तो ये देखिए, ये बहुत बहुत टेस्टी, आप इनको ऐसे खा सकते हैं, खाने बहुत टेस्टी हैं। तोड़ के दिखा रहे हैं, देखिए कितने नरम मुलायम बने हैं, बिल्कुल भी हार्ड नहीं अंदर से, कच्चापन भी नहीं है। अब इसको रख देंगे साइड में, ग्रेवी देख लेते हैं। तो यहाँ पे जो ग्रेवी है इसको मैंने हल्का सा उबाल लिया है। अब इसमें ऐड कर देंगे हम ये बेसन की कतलियाँ, डाल के अच्छे से मिला देंगे। इसकी लुकिंग देखिए, कोई कहेगा इसमें आपने प्याज टमाटर लहसुन क्रीम कुछ नहीं ऐड किया है, एकदम परफेक्ट। ये देखिए, तो यहाँ पे सबको मिला दिया है मैंने। अब एक काम करेंगे, गैस की फ्लेम को मीडियम कर देंगे और लगभग तीन से चार मिनट के लिए ढक के छोड़ देंगे। और यहाँ पे सब्जी को पकते हुए तीन चार मिनट तो हो गए हैं, गैस को बंद कर देते हैं। अब चेक कर लेंगे तो ये देखिए सब्जी की रंगत कितनी अच्छी आई है। ऊपर डाल देंगे बारीक कटा हुआ ढेर सारा हरा धनिया, अच्छे से मिला देंगे। और ये लीजिए बनके तैयार हो गई है बहुत बहुत टेस्टी नए मसालों के साथ में नए तरीके से बनी हुई हमारी बिना प्याज बिना लहसुन टमाटर के बनी हुई बहुत टेस्टी सब्जी की रेसिपी, जिसे आप जब मन चाहे बना के तैयार कर सकते हैं। रोज़ के खाने से हो गए हैं बोर, कुछ समझ नहीं आ रहा है क्या बनाए नया सा, तो ये रेसिपी इस टाइम के लिए एकदम परफेक्ट है। ग्रेवी तो बहुत बहुत टेस्टी है, एक बार खाना शुरू कर देंगे हाथों को रोक नहीं पाएंगे, खाते खाते मन भर जाएगा, पेट नहीं भरेगा, इतनी टेस्टी बनती है ये। तो मैं उम्मीद करती हूँ आपको आज वीडियो बहुत बहुत पसंद आई होगी। फ्रेंड, वीडियो पसंद आई हो तो करना क्या है, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए। चैनल पे नए हैं लेकिन अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा।
आप मुझे फेसबुक, इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, तो प्लीज़ फॉलो करिएगा। अभी के लिए धन्यवाद। Thanks to watch Priyanka Kitchen Zone.